हलो एवरिवन, एक्जाम एडिसीन चैनल में आप सभी का स्वागत हैं, हम बात कर रहे हैं, लहाबाद विश्व विद्याले, नॉन टेचिंग स्टाफ भरतीगी, आपको पता है कि आज आपके एक्जाम जो होने थे, वो हो चुके हैं, और आप लोगोंने कैंडिडेट के कु से भी कमेंट सेक्शन में भी अभ्यर्थियों ने अपना सजेशन दिया है कि किस तरीके से क्या चीज़े रही हैं, पूरी बात करेंगे हम आज के पेपर में कैसा रहा पेपर, किस सब्जेक्ट से किते प्रश्ण आ रहे हैं, ताकि इनका कल एक्जाम है, वो थोड़ा सा इल जो कि अभी हैं, तो एक एक करके चीज़ों को देखते हैं, और अच्छे से चीज़ों को समझते चलिएगा, अब आपने देखा होगा जो रिव्यू है कुछ अभेड़ती हैं, जो कि अपने कमेंट सेक्शन में मैंने देखा, कि सब ही लोगों ने अपने तरब से बताए है आज morning में भी चीज़े बताई थी, कि ऐसा हो सकता है कि पिछली बार की तरह आपको ना मिले, तो वो चीज़ नहीं मिली है, लेकिन candidates को जो question याद है, उसके बेस पर उन्होंने handwriting में भी लिखत कुछ टेलेग्राम पे शेयर किया, उनको बहुत-बहुत धन्यवाद और कुछ अबहरती हैं, जिन्होंने comment box में direct अपना question दिया, उनको भी धन्यवाद की ताकि आप लोगों तक चीज़े पहुच पाएं कि actual में किस तरीके का exam pattern रहा है, तो हम पूरी बात करेंगे इसमें कि किस तरीके से question paper आ रहे हैं और जिनके exam कल है, उनको extra क्या चीज़ें अभी कर लेनी चाहिए, देखे, जितना आप लोगों ने पढ़ा है, वो तो आपने पढ़ा है, एक्स्टा क्या करना है वो अभी आपको बताएंगे, उससे पहले आपको बतादे कि जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो पाठ्यक्रम में चीज़ें दी गई थी paper उसी के अनुसार जो है, तो पाठ्यक्रम के अनुसार जो है आपका paper set नहीं किया गया, प्रिवियस एर में यही था format exam का लेने का, कि जो 100 questions थे total, जैसे आपके subject में डिवाइड है न, 15 English है, 15 Hindi है, फिर general administration है, मतलब relevant subject अलग है, फिर आपके GKGS है अलग, तो उस तरीके से उत्ते उत्ते question नहीं प्रिवियस एर में यही format था, इस पार भी ऐसा ही है, लेकिन आप लोगों को करना क्या है, जैसे आपने हिंदी जो चीजे पढ़ी, हिंदी के question आए जरूर है, लेकिन केवल हिंदी के जैसे उसमें दिया था कि आपके विलोम शब्द आने हैं, परियावाची, संधी विच् प्रशन आये हैं वहां से, और वर्ण माला से आभी सकते थे, मैंने इस चीज़ आपको पहले भी बताया था, कि उसमें जो आपका syllabus लिखा है, उसमें इत्यादी वर्ड लगा है, और वो आएगा, मैंने खुद भी आपको वर्ण माला से related पूरी वीडियो प्रवाइड की थ कि वहां से उसको पढ़ लीजेगा, वहां से question आ सकते हैं, तो वहां से आये थे, दूसरी बात करें कि sentence से आया था, हिंदी grammar से प्रशन पूछे गए हैं, जैसे संग्या है, सर्वनाम है, तो इस से related भी कुछ प्रशन आ रहे हैं, तो possibility बनती है कि आपके भी जो कल exam है, उसका भी format यही रहेगा, आपके भी question paper आपको नहीं मिलेंगे, exam में इसी तरीके की चीजें आपको भी देखने को मिल सकती हैं, तो हिंदी में जो आपने पढ़ लिया है, उसको पढ़ लिया है, उतनी चीजे को revise करिएगा, और जो वर्ण माला समास यह सब भी हैं, और जैसे sentence हमा अभी भी time है, आप वीडियो के speed को increase करके उसको complete अपना जो है, रिवीजन कर ले वहां से, तो आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि हिंदी में यहां से प्रशन आ रहे हैं, अब हम बात कर रहे हैं, इंग्लिस में क्या करना है, इंग्लिस में आपके अंटॉनिम, सिनोनिम आपने यह सब पढ़े हैं, उसी को revision करिए, उसके बाद शुरूम बताया था कि articles से आपके प्रशन आ सकते हैं, articles, rules से, आज paper में candidate ने बताया कि जो है, एंटॉनिम, सिनोनिम तो नहीं थे, लेकिन आपके sentence correction जो कराये जा रहे हैं, उससे संबंधित प्रशन आये थे, तो उस का paper tough था, सभी के according बताने के आधार पर मैं बता रही हूं, कि जो question paper अच्छे level का set किया गया था, इसमें आपको science, quality, सब के question देखने को मिले, history के question कम आये थे, history के question कम देखने को मिले हैं, लेकिन science के जैसे मैंने भी आपको practice session में भी कराया था, कि blood वाले question की कि किसी व्यक्त कहां से आये हुए है, science और आप पुरसकार से संबंदित, दिवसिस से संबंदित, चीजें पूछी गई है exam में, तो जितने आपको मैंने ये सारे series कराये थे, अगर आप टोटल पढ़ लिया है, तो उसको revision कर लिजेगा, ये चीजें आपके GKGS में आई थी, चुकि आज के exam में math और reasoning आनी ही नहीं थी, इस वज़े से न math आई है न reasoning, आप लोग ये भी question कर रहे थे, कि math और reasoning से प्रशन अभी के exam में पूछे गए है या नहीं, तो math और reasoning के question नहीं आया है, क्योंकि वो syllabus में नहीं था, लेकिन जो और भी कुछ ऐसी चीजें उसमें पूछी गई है, और वहाँ पे दिया गया है, जैसे librarian का candidate बता रहे हैं कि library से related वहाँ पे प्रशन दिये गए थे, relevant subject में, तो अगर एक candidate के लिए अगर वो चीज समस्या सामने आई है, तो सभी के लिए होगा, तो उससे आपको परिशान नहीं होना है, कि हमने तो जो है library वाला 30 या 20 question जो आय नहीं थी क्योंकि वो भी out of syllabus रहा था, तो इतनी चीजे थी आज की exam में, दूसरी बात बात करें, extra क्या चीजें इसमें आई हैं, दूसरी चीज बताया जा रहा है current affair के विशह में, current affair को बता रहे हैं candidate कि आपके 5-6 प्रशन पूछे गए हैं, कल मैंने आपको एक वीडियो प्रशन पूछे जा सकते हैं, जो भी लास्ट मन्थ हैं आपके जैसे मार्च, अप्रेल, मई यहां तक के current को ज्यादा कवर किया गया है, वहां से पूछा गया है प्रशन, ठीक है, तो दो वीडियो आपको दी गई है, एक तो आपको प्रैक्टिस टेरिशन में दिया गया कल उसको आप रिवीजन कर लीजे, इसके पहले भी एक थेवरी क्लास दी गए थी current की, उसे पढ़ेंगे आप, दो चीजे आपको करनी है कल के एकजाम के लिए, और जितनी चीजे पढ़ें उसको रिवीजन करिए, जो नई एक्स्टा चीजे बताई जारी है, उसको एक बा पेज रहा है, और जो है, आपके कम्प्यूटर, कम्प्यूटर से भी प्रश्ण पूछे गए हैं, कम्प्यूटर के लिए मैंने क्लास पहले दी थी, कुछ चीजे बात में भी दी थी, लेकिन कम्प्यूटर के कोश्चन अच्छे खासे देखने को मिले हैं, लगबहग 10-12 क कॉष्चन रहे होंगे बेसिक ही हैं उसमें बहुत जादा टुफ नहीं है तो आपको computer के लिए क्या करना है computer के लिए previous video पढ़ी है उसको देखना है अगर उसको नहीं भी देख सकते तो अभी आपको कुछ देर बाद इस video के मालीचे एक घंटे के बाद आपको मैं एक video दे र तो आप वहाँ से कर सकते हैं, one-liner form में computer की मैं आप को जो है video अविडियो रादूंगी और current के, current और computer के आप इन दोनों को वीडियो से cover कर लेंगे, कल आपके exam है, अभी आपके पास time है, अभी तो इसको आप जो है video को speed बढ़ा के पढ़ेंगे, तो हो जाएगा ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं रहेगी आप इसको अराम से कर सकते हैं ठीक है तो यह चीज़े नई करने हैं आपको क्या कम्प्यूटर कर लीजेगा जो अभी दे रहे हैं वीडियो कुछ दिर बाद और करेंट अफेयर करेंट फेयर प्रीवियस वाला देखना है और नई वीडियो भी आपको दे देंगे उसको एक बार पढ़ लीजेगा आप सभी लोग पीडिया भी तुरंत वीडियो के खतम होत तो कुछ लोग मैंने पोल बना दिया था यूट्यूब पे भी जो है कम्यूटी में भी मैंने डाल दिया है और टेलिग्राम पर भी कितने कोस्चन आपने अटेंप्ट किये हैं सब कुछ आपको बताना है अगर जो वहां पर नहीं पहुत सकते वो इसी कमेंट सेक्शन में कि लगभग आज के एक्जाम में मैं कोस्चन पूछ रही हूं कितने आपने आपके कॉड़िंग कितनी चीज़े सही हुई है वह बतानी है कि लगभग average कितना रहा question attempt करने का सौ में से कितना किया है आपने यह बताना है आपको तो आपके तभी जो है कुछ अनालेसिस सही हो सकता है तो अभी फिलाल इसको बताना की cut off क्या होगी इसके लिए अभी नहीं बताया जाएगा आज अभी आप लोग बताईएगा कि कितने किसने question किये है उसकी recording फिर आपको एक वीडियो cut off की जो है आपको दी जाएगी ठीक है और बाकी आपके जो library और laboratory अटेंडेंट व भारती संस्कृती से संबंदी सभी तरीके के प्रश्ण पूछे गए हैं ठीक है मैंने पहले ही बताता है GKGS कभी नहीं बदलता है वो चीज जो आपने इक बार पढ़ी है वही चीज आती है question का level up down होता रहता है तो जब MTS का paper उस हिसाब से tough बनाया गया है बता रहे है भे दूसरी बात है कि इसमें परेशान होने वाली बात नहीं कि आज का paper tough था कल भी ऐसे ही आएगा कल का कल देखेंगे लेकिन जितनी चीज आपने पढ़िए उसको तरीके से पढ़िए जो इक्स्टा बताई गई उसको पढ़ना है ठीक है दूसरी बात है कि GKGS के लिए अभी पूरी चीजे समझ में आ गई होंगी कि पाठेकरम में जो चीजे दी गई थी उसके अनुसार एक्जाम में चीजे नहीं पूछे गई है जनरल एड्मिनिस्ट्रेशन से भी एक या दो प्रश्नमात्र पूछे गए है ठीक है अकल आपके relevant subject में about university है और office upkeep है math, reasoning सब कुछ ह तो आपका paper का इस तर दूसरा हो सकता है ठीक है लेकिन जो चीजे include करनी है वो बैता दिया है अब आपको कुछ देर बाद जब video मिलेगी तो आप वहां से revision करेंगे cut off के लिए video का विंतजार रहेगा आपको इसके लिए आपको मिलेगा आप लोग पोल पे अपना voting कर दीज करता है और बाकी प्रोसेस के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे इस वीडियो में फिल हाल इतना ही नेक्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे जय हैंदर